स्वागत है दोस्तों, I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे SBI clerk 4th March first shift का एनालिसिस। तो दोस्तों इस वीडियो को आप एंड तक देखें तभी आपको समझ आएगा। देखिए दोस्तों, ये मैं थोड़ा टाइम लिया ये वीडियो बनाने में, ताकि मैं देख रहा था कि कितने कैंडिडेट से क्या क्या रिप्लाई मिलता है मेरे को। जो, जो कैंडिडेट को मैं जानता हूँ, पर्सनली जानता हूँ, उनसे जो भी फीडबैक लेने की कोशिश किया कि कैसा पेपर था। तो देखिए दोस्तों, ओवरऑल मेरे को क्या पता चला है पेपर का, और जो कमेंट सेक्शन में जो आ रहे हैं, जो कैंडिडेट कमेंट कर रहे हैं, तो उनका क्या मतलब है। तो देखिए दोस्तों, अगर मैं जैसे बात किया कैंडिडेट से बहुत, तो इंग्लिश से स्टार्ट करते हैं। तो इंग्लिश में कैंडिडेट का कहना है कि प्रीवियस शिफ्ट्स जो हुआ था 25 तारीख को दो शिफ्ट, उनसे ईजी आया पेपर। तो मेरे हिसाब से इतना ईजी होगा नहीं, ठीक है। और कमेंट में भी कुछ लोग कह रहे हैं कि प्रीवियस नाइंसाफ़ी हुआ है हम लोगों के साथ, क्योंकि ट्वेंटी फिफ्थ को जो इंग्लिश का पेपर आया था बहुत टफ आया था एज़ कंपेयर टू दिस आज का, आज का शिफ्ट। तो आप बताएँ कि आपका कितना अटैम्प्ट हुआ है आज, अगर फर्स्ट शिफ्ट में हुआ है तो। बहुत लोगों का कहना है कि थर्टी प्लस ईजिली था, डुएबल था अटैम्प्ट एक्यूरेसी के साथ। क्या ये सही बात है, आप बताएँ। देखिए दोस्तों, इस पर डिटेल में एक और वीडियो आएगी शाम तक। अभी जो मेरे को मिला है अभी तक खबर, उसके हिसाब से बता रहा हूँ। तो इंग्लिश का ये कंडीशन था। अगर जीके का बात करें तो जीके भी इजी था, moderate to easy to moderate कहा जा रहा है। और ये भी कहा जा रहा है, और बहुत लोग इसमें ये भी कह रहे हैं कि जीके का जो कंडीशन था प्रीवियस जो ट्वेंटी फिफ्थ को हुआ था उसका फर्स्ट शिफ्ट जैसा था, मतलब टफ था, किसी के हिसाब से टफ था, किसी के हिसाब से ईजी था। और किसी किसी का ये भी कहना है कि चार तारीख वालों को ज़्यादा टाइम मिल गया प्रिपेयर करने का जीके, और पेपर का लेवल पता चल गया कि ऐसे टाइप्स के क्वेश्चंस आते हैं, तो उनका एग्ज़ाम अच्छा चला गया, तो हमारा क्या होगा। तो दोस्तों यही कह रहा हूँ आपको, इससे कोई टेंशन लेने की बात नहीं है अभी, ठीक है। लेकिन मेरे हिसाब से पेपर इंग्लिश जीके का भी मॉडरेट था, इतना ईजी था नहीं, ठीक है। जो मुझे जेन्युइन बात हुआ है जो कैंडिडेट से पर्सनली, उनके हिसाब से उनका अटैम्प्ट ही सेवेंटी फाइव टू एट्टी हुआ है, जो कैंडिडेट से सबसे बात हुआ है मेरा। और जो बाहर के कुछ कुछ कैंडिडेट है तो उसमें क्या कह रहे हैं, वो ये भी कह रहे हैं कि हंड्रेड टेन प्लस ईजिली अटैम्प्ट था, कुछ लोग हंड्रेड ट्वेंटी कह रहे हैं, पता नहीं वो फेक भी हो सकता है, याद रखना, अभी ये सब चक्कर में मत फंसना। तो मेरे हिसाब से देखिए इंग्लिश अभी मॉडरेट है, जीके भी मॉडरेट था। और कुछ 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 का ये भी कहना है कि क्वांट जो है, क्वांट जो है अगर आप चूज़ करके करते तो अच्छा अटैम्प्ट बीस प्लस अटैम्प्ट कर सकते थे। तो आप बताएँ कि क्वांट का लेवल क्या था। तो क्वांट का लेवल बीस प्लस कर लिए तो मतलब अच्छा अटैम्प्ट हो रहा है आपका, बीस प्लस हो रहा है तो ठीक है, बीस प्लस, कुछ लोग कह रहे हैं थर्टी प्लस। तो आप बताएँ कि आपका कितना हुआ, स्पेशली North East के जो मेरे भाई बहन हैं वो आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ स्पेसिफिकली। और रीजनिंग था जो क्या मुझे ओवरऑल पता चला कि टफ था, तो रीजनिंग टफ था। तो ओवरऑल सारा इंग्लिश हो गया, जीके हो गया, आपका क्वांट हो गया, मॉडरेट था, और रीजनिंग जो था वो डिफ़िकल्ट था। तो ओवरऑल पेपर ऐसा कंडीशंस था, ठीक है, मॉडरेट टू डिफ़िकल्ट। तो आप बताएं कि आपका क्या था, इंग्लिश में कितना अटैम्प्ट हुआ, आपको पेपर का लेवल क्या लगा, नहीं लगा, आप बताएं। उसके बाद मैं अभी देखता हूँ और डाटा कलेक्ट करके शाम को एक वीडियो फिर से लेके आऊँगा फर्स्ट शिफ्ट के हिसाब से, ठीक है दोस्तों। तो टेंशन लेने की बात नहीं है, शाम तक मैं एक और वीडियो लेके आता हूँ। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।